हेलो गाइस, आप देख रहे हैं sanjay_crdm। गाइस, आज के इस वीडियो में हम कुछ फिजिक्स के क्वेश्चन हैं जो पीजीटी में बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपकी इस परीक्षा की दृष्टि से जो आपका सत्रह तारीख में होने वाला है। दोस्तों, इस वीडियो को आप एंड तक देखना, बीच में स्किप मत करना, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन बहुत अच्छे होने वाले हैं, विद सॉल्यूशन के बहुत अच्छे से हम आपको समझाने वाले हैं। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दें, ठीक है दोस्तों। तो आइए देखते हैं सबसे पहला प्रश्न कौन सा है। तो दोस्तों, पहला प्रश्न है हमारा, one mole of monoatomic gas is mixed with one mole of diatomic gas, the molar specific heat CV. ये कह रहा है कि एक मोल एक परमाणु गैस एक मोल द्वि परमाणु गैस के साथ मिश्रित कर दी जाती है। क्या कर दी जाती है? मिश्रित कर दी जाती है। मिश्रण की नियत आयतन पर ग्राम, क्या कह रहा है, ग्राम अणु को विशिष्ट ऊष्मा सीवी होगी। तो इसकी जो वैल्यू है पूछ रहा है कि सीवी कितनी होगी यहाँ पर। तो देखो दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा समझ लेते हैं। ऑप्शन तो हमारे ये दे रखे हैं। ऑप्शन पहला दे रखा है कि तीन बटे दो आर, और बी ऑप्शन दे रखा है पाँच बटे दो आर, और सी ऑप्शन है टू are, और डी ऑप्शन दे रखा है हमारा आर, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा, इसको जानने से पहले कुछ इसका सोल्यूशन देख लेते हैं किस प्रकार से हम इसको करेंगे। देखो दोस्तों, आपने मेयर का फॉर्मूला पढ़ा है, मेयर, ठीक है। तो मेयर का जो फॉर्मूला है, यानी कि मेयर का जो सूत्र है वो क्या होता है, ये होता है C P minus C V is equal to R, यही होता है ना, ये मेयर फॉर्मूला होता है, इसको मेयर फॉर्मूला कहते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे, यहाँ पर एंड करके हम लिख रहे हैं कि सी पी, इनका जो रेशियो होता है, जो सी पी और सी बी है यहाँ पर, ठीक है, तो ये सी पी और सी बी यानी कि जो विशिष्ट, विशिष्ट ऊष्माएं हैं एक ग्राम अणु गैस की, तो ये होता है इसका अनुपात इज इक्वल टू गामा के, ठीक है, यानी कि C P upon C B is equal to gamma. अब इन दोनों समीकरणों से ही हमें इसको सॉल्व करना है, ठीक है। अब क्या करेंगे हम यहाँ पर, इसलिए जैसे ही अगर ये कंडीशन हमारी होती है तो इन दोनों कंडीशन के अनुसार हम बात करते हैं सी वी की, यानी कि जो विशिष्ट ऊष्मा है एक ग्राम अणु की, किस पर, मिश्रित नियत आयतन पर। किसकी बात कर रहा है कि मिश्रित नियत आयतन पर जो एक ग्राम अणु की जो विशिष्ट ऊष्मा है, बात समझ नहीं, तो उसकी कितनी है ग्राम अणु विशिष्ट ऊष्मा, तो दोस्तों उसकी होती है वन, यानी कि C V is equal to one upon two F R, ठीक है। आर तो आपको पता ही है क्या है ये, और जो एफ है यहाँ पर, एफ है आपकी स्वतंत्र कोटि, ठीक है, तो <clears throat> स्वतंत्र कोटि है ये। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी स्वतंत्र कोटि देखेंगे, यानी कि एफ की स्वतंत्र कोटि होगी क्या। तो दोस्तों एक ग्राम अणु गैस की बात हम कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो है ये एक परमाणुक है, ठीक है। एक परमाणु के लिए हम देखेंगे तो एक परमाणु के लिए, एक परमाणु किसके लिए बात कर रहे हैं हम, एक परमाणु, एक परमाणु के लिए स्वतंत्र कोटि यानी कि एफ इज इक्वल टू जो वैल्यू होती है होती है तीन, ठीक है। तो इसी प्रकार से अब हम देख सकते हैं यहाँ पर सी वी बराबर किसकी हो जाएगा, तो एफ का मान हम तीन रखेंगे, नीचे दो है तो ये हो जाएगा तीन बटे दो आर. ये हमारे पास वैल्यू किसकी आ गई, सी वी की आ गई है। अब द्वि परमाणु गैस के लिए जो होता है एफ का मान कितना होता है द्वि परमाणु गैस के लिए, देखो ये तो एक परमाणु के, अब यहाँ पर लिख देते हैं द्वि परमाणु, द्विपरमाणु, ठीक है। एफ इज इक्वल टू कितनी वैल्यू होती है, बिल्कुल सही, इसकी जो वैल्यू होती है फाइव होती है। तो अब हम यहाँ पर पाँच रख देंगे एफ की जगह, तो C V is equal to हमारे पास जो वैल्यू हो जाएगी ये आ जाएगी वन अपॉन टू, यहाँ फाइव रखा तो फाइव आ जाएगा यहाँ, five upon two R. Clear है। एक वैल्यू तो हमारे पास सी वी की ये आ गई है एक परमाणु गैस के लिए, और दुई परमाणु गैस के लिए हमारे पास सी वी की जो वैल्यू है वो ये आ गई है। तो दोनों वैल्यू हमें मिल गई है। अब हम देखेंगे एक डिग्री सेल्सियस ताप इसका बढ़ाएंगे कितना, एक डिग्री यानी कि वन डिग्री सेल्सियस, हम देखेंगे वन डिग्री सेल्सियस इसका जो टेम्परेचर हम बढ़ाएंगे तो वन डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर जो दिया गया इसमें या दी गई जो उष्मा है एक मोल प्लस एक मोल, बात समझ रही नहीं, एक मोल प्लस एक मोल जो दी गई उष्मा है वो कितनी हो जाएगी, तो दोस्तों वो हो जाएगी क्यू उष्मा क्यू इज इक्वल टू यानी कि बराबर, तो हमने देखा पहला कितना है तीन बटे दो आर, ठीक है, और दूसरे कितना है यहाँ पर प्लस पाँच बटे दो आर. अब देखो इसको सोल्व कर लेंगे, अब हम यहाँ पर दो तो ले लेंगे एलसीएम, ठीक है, ये वाला और ये, तो ऊपर देखो दो से दो कैंसिल, तो ऊपर का थ्री आर बचेगा ये, तो यहाँ पर थ्री आर हो गया प्लस, अब यहाँ पर देखेंगे तो दो से दो कैंसिल, ऊपर कितना हो जाए फाइव आर, तो फाइव आर हो गया, तो फाइव प्लस थ्री कितना हो गया हमारे पास, फाइव प्लस थ्री ऊपर कर दें, ठीक है, यहाँ पर देख लेना इसको, यहाँ पर आपको दिख जाएगा। तो कितना हो गया देखो यहाँ पर देखो एक क्या है हमारे पास थ्री है और दूसरा क्या है हमारे पास फाइव आर है, तो दोनों प्लस करिए तो कितना हो गया हमारे पास एट आर. क्लियर है, अपॉन में क्या है टू है, और हम किसकी वैल्यू निकालने हैं इधर क्यू की, क्यू, तो क्यू इज इक्वल टू देखो दो से काट देंगे चार बार तो फोर आर आ गया, तो क्यू की वैल्यू जो है वो कितनी आ गई हमारे पास फोर आर आ गई है। लेकिन हमें तो किसकी वैल्यू निकालनी है, सी वी की निकालनी है, तो सी वी के निकालने के लिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखो ध्यान से समझ लेना। अब हम देखेंगे कि C V is equal to, तो ये पूछ क्या रहा है, ये कह रहा है कि देखो मिश्रण की नियत आयतन पर ग्राम अणुक विशिष्ट ऊष्मा सी वी क्या होगी, ठीक है, पूछ रहा है। तो इसका मतलब है कि स्थिर आयतन पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा पूछ रहा है, तो स्थिर आयतन पर जो मोलर विशिष्ट ऊष्मा होगी वो होगी सी वी बराबर फोर आर अपॉन टू, और इस दो से चार को काट देंगे दो, तो कितना बचेगा टू आर ये बचेगा, ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। बात समझ में आ रही है या नहीं, क्लियर हुआ सवाल, ठीक है, अगर समझ में आ गया हो तो बहुत अच्छा, कमेंट करके जरूर बताना। अब देखते हैं अपना नेक्स्ट प्रश्न कि अगला प्रश्न जो है वो क्या कह रहा है, ठीक है। तो अगले प्रश्न की अब हम बात करते हैं, क्या कह रहा है अगला प्रश्न, ये कह रहा है कि ये प्रश्न नंबर है दो कि in a thermocouple thermistor one junction is at zero degree Celsius and other is at T degree Celsius. E M F is given by E is equal to A T square minus B T की पावर थ्री। आगे कह रहा है कि न्यूट्रल टेम्परेचर इज, जो न्यूट्रल टेम्परेचर हमें फाइंड करना है इज, और किसमें फाइंड करना है हमें, ये करना है इन डिग्री सेल्सियस में। तो हिंदी में इसको समझ लेते हैं कि कह रहा है कि एक ताप युग्म तापमापी में एक संधि जीरो डिग्री सेल्सियस पर तथा दूसरी टी डिग्री सेल्सियस पर है। विद्युत वाहक बल ई बराबर ए टी की घात दो माइनस बी टी की घात तीन द्वारा दिया जाता है। उदासीन ताप है, तो उदासीन ताप हमें बताना है किसमें, जीरो यानी कि डिग्री सेल्सियस में। तो कितना है यहाँ पर, उदासीन ताप यानी कि न्यूट्रल टेम्परेचर। ऑप्शन दे रखा है पहला A upon B, option B दे रखा है two A upon three B, option C दे रखा है three A upon two B और ऑप्शन डी दे रखा है बी अपॉन टू ए। तो जल्दी से बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। ठीक है, तो देखो यहाँ पर आपने देखा होगा कि विद्युत वाहक बल की यहाँ पर एक समीकरण दी हुई है। ठीक है, ये ये जो है विद्युत वाहक बल की समीकरण दी हुई है, ई बराबर ए टी की पावर दो माइनस बी टी की पावर तीन। तो इसी के द्वारा हम सोल्व करेंगे इसको। इसका क्या कर देंगे हम, डिफरेंशियल कर देंगे, डिफरेंशियल। ठीक है, इसका क्या करेंगे हम, डिफरेंशियल कर देंगे और विद रेस्पेक्ट टू किसके सापेक्ष, टी के सापेक्ष। ठीक है, तो यहाँ पर टी है, टी की पावर दो, टी की पावर तीन है, तो टी के सापेक्ष विद रेस्पेक्ट। अब देखो क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये हो जाएगा D E upon D T. ठीक है, जो पावर होती है उसको हम पहले लिख देते हैं, तो दो लिख देंगे पहले, यानी कि हो जाएगा टू ए टी। अब देखो टी की घात जो होती है डिफरेंशियल करने पे क्या होती है, कम होती है, तो दो माइनस एक, एक कम हो गई। इसी प्रकार से अगला स्टेप माइनस, तो यहाँ से हो जाएगा बी यानी कि तीन पावर, तो तीन पहला जाएगा, थ्री बी टी की घात तीन माइनस एक। क्लियर है यहाँ पर। अब देख, तो ये डी ई ऐसा ही रहेगा upon D T is equal to बराबर कितना है टू ए और टी की पावर दो माइनस एक है तो कितना हो गया टी बचा, और यहाँ पर माइनस का थ्री बी और टी की घात दो बचेगा, तीन में से एक घटा देंगे यहाँ पर। ठीक है, तो डिफरेंशियल कर दिया हमने। अब देखो कॉन्स्ट यानी कि न्यूट्रल टेम्परेचर, न्यूट्रल टेम्परेचर मतलब उदासीन ताप, उदासीन ताप पर जो वैल्यू होती है, उदासीन ताप पर D E upon D T इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है जीरो। क्लियर है ना। तो वैल्यू कितनी होती है उदासीन टेम्परेचर पर, वो जीरो होती है। तो जीरो रख देंगे यहाँ पर, जीरो, ये हो जाएगा two A T minus three B T की पावर टू। क्लियर है, इसको इधर ले आएंगे तो थ्री बी टी की power two is equal to two A T. तो टी से इसकी ये पावर कट जाएगी, तो टी तो इधर ही रहेगा। ठीक है, ऊपर क्या बचा टू ए, और ये वाला जो थ्री बी है ये इसके अपॉन में चला जाएगा नीचे, इसके अपॉन में। ठीक है, तो कितना जाएगा थ्री बी। तो अब देखो जो टेम्परेचर है उदासीन यानी कि न्यूट्रल टेम्परेचर, तो कौन सा होगा हमारा टी बराबर two A upon three B. तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो गया, ऑप्शन नंबर जो बी है हमारा ये करेक्ट होगा। ठीक है, बी नंबर। क्लियर है, सवाल I hope ये समझ में आ गया होगा आपके, और आगे हो सवाल समझ में तो कमेंट करके जरूर बताना। अब देखते हैं अपना नेक्स्ट प्रश्न। तो अब देखते हैं प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन क्या है, if the gas filled in a closed vessel is heated by one degree Celsius then its pressure increases by zero दशमलव चार प्रतिशत initial temperature of gas was. क्या करा है, कह रहा है कि यदि बर्तन में भारी गैस को जब एक डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो उसका जो दाब है वो जीरो दशमलव चार प्रतिशत बढ़ जाता है। गैस का प्रारंभिक ताप बताना है कितना होगा। तो इसका ऑप्शन दे रखा है पहला चार, दो सौ पचास केल्विन, बी ऑप्शन दे रखा है पच्चीस सौ केल्विन और सी ऑप्शन दे रखा है दो सौ पचास डिग्री सेल्सियस और डी ऑप्शन दे रखा है पच्चीस डिग्री सेल्सियस। तो कौन सा ऑप्शन इसका सही होगा जल्दी से बताइए। मैं इसको सॉल्व करके आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो सोल्यूशन में देखते हैं, एक फॉर्मूला होता है P one upon T one is equal to P two upon T two. तो दोस्तों ये जो फॉर्मूला है ये कौन से नियम पर आधारित है ये आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, बॉक्स में लिखकर। तो अब देखो क्या करना है यहाँ पर, यहाँ से अगर हम देखें P2 का मान निकालना है या T2 का मान निकालना है, तो T2 का निकाल लेते हैं डायरेक्ट। तो T2, T2 बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ से T2 इधर ले आएंगे और ये सब मान इधर पहुंच जाएगा, तो ये हो जाएगा P2 तो ऐसे रहेगा और ये सब इधर पहुंचेगा, ठीक है। जब इधर से पहुंचेगा तो नीचे वाला जो वैल्यू है ऊपर पहुंचेगी और नीचे ऊपर वाली नीचे। तो इसका मतलब ये है कि T1 ऊपर और नीचे आएगा P1, तो P2 two into T one upon P one, ठीक है। ये मान हमारे पास आ गया। अब यहाँ पर दिया क्या क्या है, देखो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं यहाँ पर P1 की, प्रारंभिक टेम्परेचर दाब की, ठीक है, प्रारंभिक दाब P1। तो प्रारंभिक दाब जो है यहाँ पर P1, देखो ये कह रहा है यदि बंद बर्तन में भरी गैस को जब एक डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है, तो एक डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जा रहा है, तो इसका मतलब प्रारंभ में जो प्रेशर होगा वो कितना होगा, हंड्रेड होगा। तो ये मान लिया हमने P1 hundred मान लिया। तो इसी प्रकार से P2 की बात करें तो P2 कितना हो जाएगा, देखो हंड्रेड इसलिए माना है क्योंकि परसेंटेज बढ़ रहा है, यहाँ दाब कितना बढ़ रहा है जीरो दशमलव चार प्रतिशत। तो इसका मतलब हमने सौ प्रतिशत होता है टोटल, सौ में से हम निकालते हैं परसेंटेज, तो हमने मान लिया P1 को सौ और जो ये है इसको सौ में जोड़ देंगे बराबर हंड्रेड और प्लस दशमलव चार प्रतिशत, तो हो जाएगा हंड्रेड दशमलव चार प्रतिशत, ठीक है। ये यानी कि P2 का मान आ गया। अब हमने जब P2 ये निकाला तो यहाँ इसको हटा देते हैं प्रतिशत को यहाँ से, तो P2 P1 की वैल्यू आ गई और P2 की वैल्यू आ गई। अब T1 की बात और करते हैं, तो T1 बराबर कितना है, क्योंकि वो कितने डिग्री सेल्सियस तक गर्म कर रहा है इसको, एक डिग्री सेल्सियस तक, तो एक डिग्री का मतलब T1 निकालेंगे केल्विन में, तो केल्विन में निकालेंगे तो हो जाएगा दो सौ तिहत्तर प्लस एक, तो एक उसमें ऐड हो जाएगा, तो कितना आ गया यहाँ पर दो सौ तिहत्तर प्लस एक यानी कि दो सौ चौहत्तर हो जाएगा। कितना हो जाएगा दो सौ चौहत्तर, तो यहाँ पर लिख देंगे बराबर दो सौ चौहत्तर, ठीक है, केल्विन, दो सौ चौहत्तर केल्विन हो गया ये। तो अब ये जो मान है सब इसमें रख देंगे ऊपर वाली वैल्यू में, तो ये यहाँ पर जाएगा T2 बराबर P2 का मान कितना है, ये है हंड्रेड दशमलव फोर, ठीक, इंटू। अब इसके बाद देखते हैं टी वन, टी वन का मान कितना है, ये है दो सौ चौहत्तर बटे, और उसके बाद किसकी, किसका मान है पी वन, पी वन का मान है हंड्रेड, ठीक है। ये हमने सारी वैल्यू रख दी है। अब इसको सॉल्व करना है हमें, तो सॉल्व करने के लिए देखो किस प्रकार से सॉल्व करेंगे। ये हो जाएगा, यहाँ से ये दशमलव हटा देते हैं और एक जीरो यहाँ पर बढ़ जाएगा, तो यानी कि एक हज़ार हो जाएगा। जब ऊपर वालों की इनकी सबकी मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करके हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, ये ए, क्या आएगी, ये आएगी दो सात चार, ठीक है, दो सात चार, एक दो तीन चार पाँच छः सात, दशमलव, दशमलव नहीं, यहाँ पर हो जाएगा नौ जीरो जीरो, ठीक है, नौ जीरो जीरो केल्विन और बटे एक हज़ार, तो एक हज़ार से भाग करेंगे तो कितना जाएगा दो सात चार दशमलव नौ नौ, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गई वैल्यू। तो हमने देखा कितना आ गया दो सात चार दशमलव नौ नौ हमारे पास मान आ गया है। अब ये दो कितने आया, ये केल्विन में आया है, किसमें आया है, केल्विन में, तो इसका मतलब लगभग किसके बराबर है ये दो सौ पिछहत्तर के, किसके बराबर है लगभग ये दो सौ पिछहत्तर, यहाँ पर लिख देंगे दो सौ पिछहत्तर के लगभग बराबर। अब इसमें देखते हैं ऑप्शन कौन सा सही है। देखो ए ऑप्शन दे रखा है 250, बी ऑप्शन दे रखा है 2500, सी ऑप्शन दे रखा है 250 डिग्री सेल्सियस और यहाँ पर केल्विन में है और यहाँ पर 25 डिग्री सेल्सियस। तो कौन सा ऑप्शन इसके नियरेस्ट है? देखो इसमें कोई सा ऑप्शन नहीं है, या तो इसमें से नन ऑफ these होता यानी कि इनमें से कोई नहीं, ऐसा कुछ दिया नहीं है, तो इसलिए हम कौन सा ऑप्शन लगा देंगे जो इसके नियरेस्ट है। तो इसके नियरेस्ट कौन सा हमारा, ये केल्विन वाला, ये है 250 केल्विन, ठीक है, ये वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। बात समझ में आ गई। देखते हैं अपना अगला प्रश्न। तो प्रश्न नंबर ये है चार, इसमें क्या करा है कि which one is correct relation. तो हमें करेक्ट रिलेशन बताने कौन सा संबंधी सही है। तो कौन सा संबंधी सही है, डी यू बराबर T D V minus P D S और यहाँ पर D F is equal to minus K P D V plus S D F और सी ऑप्शन दे रखा है D H is equal to P D V plus S D V और डी ऑप्शन दे रखा है D G is equal to V D P minus S D T S D T. तो कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट है बताइए। बिल्कुल सही, देखो इसमें जो ऑप्शन होगा वो हमारा डी करेक्ट होगा। कौन सा होगा? डी करेक्ट होगा। अब ये कैसे होगा इसको समझ लेते हैं, कैसे ये रिलेशन सही होगा। इसमें ये वाला रिलेशन भी सही नहीं है, ये भी सही नहीं है और ये भी सही नहीं है, ये तीनों रिलेशन गलत है। तो अब हमें बताना कौन सा रिलेशन इसमें सही होगा, डी वाला रिलेशन करेक्ट होगा, ठीक है। अब देखते हैं अपना अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न क्या है, ये है, एक रहा कि equivalent thermal conductivity of conductor connected in parallel is, यानी कि समांतर क्रम में जुड़े चालकों की तुल्य ऊष्मा चालकता है। तो तुल्य ऊष्मा चालकता कितनी होती है, ये आपने पूरा का पूरा आर्टिकल किया होगा, ठीक है नहीं, पूरा का पूरा आर्टिकल क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, अलेवेंथ क्लास में ऊष्मा चालन वाले चैप्टर में है ये, ठीक है। तो इसका जो ऑप्शन है वो हमारा सीधे सीधे देखो आपको दिख रहा है, ए ऑप्शन करेक्ट होगा कि के बराबर K one plus A one plus K two plus A two into A two क्या है, के बराबर K one A one plus K two A two upon A one plus A two, ठीक है, ये फॉर्मूला होगा। अब देखो नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या करा है, ये करा the masses of three copper wires are in the ratio of, यानी कि थ्री कॉपर वायर्स का जो रेशियो है वो दे रखा है one ratio three ratio five and their lengths are in the ratio of five ratio three ratio one, यानी कि तांबे के तीन तारों के द्रव्यमान जो है उनका अनुपात इतना दे रखा है वन अनुपात तीन अनुपात अनुपात पाँच के अनुपात में है तथा उनकी लंबाइयाँ पाँच अनुपात तीन अनुपात एक के अनुपात में है। तो उनके वैद्युत प्रतिरोधों का अनुपात ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है हमें? वैद्युत प्रतिरोधों का अनुपात हमें यहाँ पर ज्ञात करना है। क्लियर है? तो देखते हैं क्या होगा। ऑप्शन ए देखा एक अनुपात तीन अनुपात पाँच, ऑप्शन बी देखा पाँच अनुपात तीन अनुपात एक, ऑप्शन नंबर सी देखा एक अनुपात पंद्रह अनुपात एक सौ पच्चीस, ऑप्शन डी देखा एक सौ पच्चीस अनुपात पंद्रह अनुपात एक। तो जल्दी से बताइए कौन सा होगा इसमें आंसर सही हमारा। तो इतने में इसको आपको सोल्व करके समझा जाता हूँ। देखो वैद्युत प्रतिरोध की बात कर रहा है तो वैद्युत प्रतिरोध आर का जो मान होता है वो होता है रो एल अपॉन ए, ठीक है, यही तो होता है ना, ये वैल्यू होती है, किसकी होती है, ये आर की वैल्यू होती है। तो इसी प्रकार से यहाँ से अगर ए का मान हम देखें तो ए बराबर कितना होता है, यहाँ पर जो एरिया है तो तार का जो एकांक क्षेत्रफल का एरिया है वो जाएगा पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर रख देंगे तो आर की जो वैल्यू है हमारे पास आ जाएगी रो, ठीक है, एल ऊपर ऐसी रहेगा और नीचे ए का मान आ जाएगा पाई आर स्क्वायर. क्लियर है, ये मान हमारे पास आर का आ गया है।
अब यहाँ पर देखो हमें रो का निकालना है, तो रो क्या है, घनत्व है, तो जो घनत्व होगा हमारा वो कितना होगा देख लेते हैं। घनत्व बराबर होगा द्रव्यमान बटे आयतन होता है, तो द्रव्यमान हमारे पास m है कैपिटल, और जो आयतन है, आयतन को हम क्या मानेंगे, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा, ठीक है, ऊंचाई। तो इसका मतलब यहाँ पर एरिया तो देखा है पाई आर स्क्वायर और लंबाई की मल्टीप्लाई और कर देंगे एल की, ठीक है, तो हमारे पास ये आ जाएगा। अब यहाँ से देखो ये पाई आर स्क्वायर का मान निकाल लेंगे क्योंकि आगे जरूरत पड़ेगी, तो पाई आर स्क्वायर ऐसे रहने देंगे इसको, और रो को स्थान पर ले जाएंगे, रो को यहाँ ले आएंगे, तो ये हो जाएगा हमारे पास एम अपॉन रो एल। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है किसी को, ठीक है, समझ में आ गया हो तो कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताना। अब देखते हैं, देखो ये इसको मान लेंगे इक्वेशन नंबर वन, ठीक है, पहचान के लिए मान रहे हैं क्योंकि इसकी आवश्यकता पड़ेगी। तो अब देखो यहाँ पर हम देखते हैं हमारे पास ये एक इक्वेशन ये बनी थी आर की वैल्यू, तो आर बराबर कितना है हमारे पास, आर बराबर है रो, ठीक है, L upon pi R square. तो यहाँ पर रो का मान रख देते हैं, रो का मान ये वाला, ठीक है, इस मान को यहाँ पर हम रख देंगे। तो चाहे इसको मत रखो यहाँ पर, ठीक है, तो क्या करेंगे, रो का मान तो रखना ही पड़ेगा, तो पाई आर स्क्वायर का मान भी रख देंगे, तो रख देते हैं। तो कितना जाएगा यहाँ पर, बराबर रो का मान रखा हमने, रो का मान आ गया M upon pi R square L into में एल है, ठीक है, और into L upon pi R square. देखो दोनों जगह पाई आर स्क्वायर आ रहा है, तो पाई आर स्क्वायर दोनों जगह, तो इसको हम यहाँ पर रख देंगे, पुट कर देंगे, तो कितना जाएगा, आर वन का मान हो जाएगा ये हमारे पास, या आर आर ही मान लेंगे इसको अभी, आर वन का मान बाद में मानेंगे, पहले आर का मान निकाल लेते हैं कितना आएगा। तो देखो फाइनली हमारे पास आ जाएगा यहाँ पर, क्या रखा हमने, ये तो एम ऐसे ही रहने दिया, नीचे क्या पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर की वैल्यू है हमारे पास एम अपॉन कितना है, M upon rho L, clear है। अब इसके बाद देखते हैं कि इंटू, अब यहाँ पर देखो एल ऊपर ऐसे ही रहेगा, नीचे पाई आर स्क्वायर का मान कितना है, एम अपॉन रो एल, ठीक है। तो ये देखो अपॉन में रो एल है, अपॉन में रो एल है यहाँ पर भी, और यहाँ देखते हैं यहाँ इंटू में एल भी था, तो यहाँ पर था एक इंटू में एल, इस एल से तो ये वाला एल कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और इस एम से ये वाले एम से ये वाला एम कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास फाइनली क्या बचा ऊपर, ये ऊपर तो बचेगा एक एल ये बचेगा, ठीक है, अपॉन में रो एल है तो रो भी ऊपर जाएगा, तो इसका मतलब जाएगा रो एक एल ये है और एक एल ये, तो दोनों की मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो एल की घात दो बटे यहाँ पर कितना एम है और बाकी जगह कुछ नहीं बचा नीचे, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर एम आ जाएगा, ठीक है, क्या जाएगा यहाँ पर एम, तो लिख देंगे यहाँ पर एम, और यहाँ पर एक रो और बच रहा है ये वाला, ठीक है, इस रो को भी ऊपर ले जाएंगे तो ये भी रो स्क्वायर हो जाएगा, तो rho square into L square upon M हो जाएगा ये, ठीक है। तो आर की वैल्यू हमारे पास ये आ गई फाइनली। तो हमें क्या निकालना है, इनका रेशियो निकालना है तारों का, ठीक है, प्रतिरोधों का रेशियो निकालना है। तो प्रतिरोधों का जो रेशियो निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर पहले करेंगे R one ratio R two ratio R three, तो तीनों का रेशियो निकालना, तो पहले का हमारे पास ये हो गया, तो इसको वन वन कर लेंगे, तो रो स्क्वायर, तो रो देखो कांस्टेंट वैल्यू है, घनत्व तो उतना ही रहेगा क्योंकि तार तीनों तांबे के तार लिए जा रहे हैं, तो तांबे का जो घनत्व हमारा सेम रहेगा।
तो ये तो ऐसे रहेगा, ठीक है, रो स्क्वायर, तो यहाँ पर हम रो स्क्वायर ऐसे रहने देंगे, रो स्क्वायर तो ऐसे रहने देंगे। तो अब देखो ये क्या है यहाँ पर एल स्क्वायर, तो एल को क्या मान लेंगे वन, तो L one square upon M one ratio, ठीक है, रेशियो। इसके बाद फिर दूसरा आएगा तो दूसरा क्या आएगा, रो रो सब में आ रहा है तो रो रो तो कैंसिल हो जाएगा, तो इसको हटा ही देते हैं यहाँ से, ठीक है, इसकी कोई मतलब यहाँ पर यूजेज नहीं है। तो अब क्या हो जाएगा दूसरा एल टू स्क्वायर बटे एम टू, फिर रेशियो एल थ्री स्क्वायर बटे एम थ्री, ठीक है, ये अनुपात आ गया है हमारा। तो अब इनका मान रख देते हैं, तो मान रखेंगे, पहला अनुपात निकालेंगे इनके, पहला कितना रखा है एल वन का मान, तो एल वन का जो मान दिया हुआ है यहाँ पर वो कितना हुआ है, देखो ये रखा है एल वन का मान, ये लंबाइयाँ हैं तो पाँच अनुपात तीन अनुपात एक, ठीक है, ये रखा है। तो पहले रखेंगे एल वन का मान पाँच, तो पाँच स्क्वायर यानी कि पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पाँच पंजे पच्चीस, पच्चीस बटे एम वन का मान देखो ऊपर ये द्रव्यमान का अनुपात है, ये क्या है ऊपर द्रव्यमान का, तो पच्चीस, एम वन का मान कितना है वन, तो यहाँ पर रख देंगे वन रेशियो, ठीक है। अब एल टू का मान कितना है यहाँ पर तीन है, तो तीन एल टू का स्क्वायर है तो तीन तिया नौ, नौ बटे एम टू का मान कितना है यहाँ पर तीन है, ठीक है, तीन दे रखा है, तीन से काट देंगे तीन तिया नौ, फिर रेशियो। इसके बाद देखो एल थ्री का मान कितना है वन है, तो वन का स्क्वायर वन ही हो जाएगा, वन रख देंगे, अपॉन एम थ्री का मान कितना है यहाँ पर पाँच है, तो पाँच रख देंगे, ठीक है, पाँच रख दिया हमने। तो हमारे पास जो फाइनली निकल कर आ गया यहाँ पर रेशियो, ये कितना आ गया निकल के, ये आ गया पच्चीस रेशियो थ्री रेशियो एक बटा पाँच, एक बटा पाँच। तो देखो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देंगे पाँच की, तो पाँच की मल्टीप्लाई करेंगे तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो यहाँ तो आएगी हमारे पास एक सौ पच्चीस रेशियो पाँच दिया पंद्रह, यहाँ पर पंद्रह और यहाँ पर आएगा वन, क्योंकि पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास आ गया एक सौ पच्चीस। देखो यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, रेशियो कितना आ गया एक सौ पच्चीस अनुपात पंद्रह अनुपात एक। तो बताइए कौन सा इसमें हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा, बिल्कुल सही, इसका जो ऑप्शन नंबर डी है ये एकदम करेक्ट है, ठीक है, ये इसका रेशियो होगा प्रतिरोधों का। तो आइए अब समझते हैं अगला प्रश्न इसका। तो अगला प्रश्न हमारा क्या क्या कह रहा है ये, तो दोस्तों ये बोल रहा है कि the equivalent resistance between point A and point B in the given circuit is, यानी कि एक सर्किट दिया हुआ है ये, इस सर्किट में एक पॉइंट ए है और एक पॉइंट बी है, इनके बीच हमें तुल्य प्रतिरोध निकालना है, इन दोनों पॉइंटों के बीच क्या निकालना है, हमें तुल्य प्रतिरोध निकालना है। तो ऑप्शन ए दे रखा है दस ओम, ऑप्शन बी दे रखा है तीन ओम, ऑप्शन सी दे रखा है सात दशमलव पाँच ओम, पाँच ओम और ये दे रखा है डी बराबर दो दशमलव पाँच ओम, ठीक है। तो हमें कौन बताना है कौन सा आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। ये देखो दस नहीं है यहाँ पर, ये पाँच एक जीरो होगा, तो इतने ओम दे रखा है। अब देखो किस प्रकार से इसको सॉल्व करना है, आप इतने बताइए इसका आंसर और फिर मैं इसको सॉल्व करता रहता हूँ इतने। तो देखो सबसे पहले हम देखते हैं, क्योंकि ए और बी के बीच की बात करें, जब इसको हम खींचेंगे पकड़ के, इसको खींचेंगे, ठीक है, खींचने पर देखो ये ऐसे खींच जाएगा लंबा लंबा, और ये भी इस प्रकार से खींच जाएगा। तो कुछ हमारी जो यहाँ पर कंडीशन हो जाएगी कुछ इस प्रकार की हो जाएगी। देखो ए ये बी पहुंच जाएगा इधर, ये बी पॉइंट हो जाएगा, और बी से क्या क्या कनेक्ट है, एक तो ये कनेक्ट है और एक ये है, यानी कि एक तो हो जाएगा हमारे पास ये तीस ओम का कनेक्ट हो जाएगा, थर्टी ओम, ठीक है, और एक हमारे पास ये कनेक्ट हो जाएगा, इसको हम कहेंगे आठ ओम। ये कितना है, आठ ओम का रेजिस्टेंस। अब ये हमने यहाँ तक खींच दिया। अब इसके बाद देखो ये दो लाइन यहाँ पर दो जुड़े हुए हैं रेजिस्टेंस, एक रेजिस्टेंस इस बिंदु पर है, एक रेजिस्टेंस तो ये जुड़ा हुआ है ए से, देखो ये बी से था, बी से, तो एक रेजिस्टेंस तो डायरेक्ट ए से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ से हम देखेंगे ये रेजिस्टेंस जुड़ा हुआ है, ठीक है, ये हो गया ए बिंदु, ए बिंदु। और अब इसके बाद यहाँ से घूम के गया है सिक्स वाले रेजिस्टेंस पर, तो एक तो तीस वाला जुड़ा है यहाँ पर आकर, ये तीस और ए पे है ना, ठीक है, ए वाले पर, तो इस पे दोनों जोड़ के हैं आकर, एक रेजिस्टेंस कौन सा जुड़ा है ये आठ से, कौन सा है आठ से ऐसा करके जुड़ा है इस प्रकार से, और एक यहाँ से जुड़ा है ये डायरेक्ट तीस वाला, ये, ठीक है, ये जुड़ा है इस कंडीशन में, इसको कहेंगे सिक्स ओम और ये है थ्री ओम। टोटल कितने रेजिस्टेंस हो गए, एक दो तीन चार, तो चार रेजिस्टेंस होंगे हमारे पास, एक दो तीन चार, कुछ इस प्रकार का हमारा सर्किट बन जाएगा ऐसा करके, ठीक है। अब आराम से इसको सोल्व कर सकते हैं। देखो ए इधर है और बी इधर है, इनके बीच में रेजिस्टेंस है। तो सबसे पहले इस वाले लाइन के रेजिस्टेंस हम देख लेते हैं यहाँ से। देखो ये दोनों कैसे हैं, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल है, तीन और छः, तो इसका मतलब पैरेलल है, इसका इसका हो जाएगा यहाँ पर एक बटा आर डैश निकाल लेंगे, तो ये हो जाएगा एक बटा तीन प्लस एक बटा छः, छः ले लेंगे एलसीएम, तो तीन दूनी छः दो प्लस एक, तो इसका मतलब आएगा तीन बटे छः, और तीन दूनी छः तो ये हो जाएगा हमारे पास एक बटा दो, तो यहाँ से आर डैश का मान आ जाएगा, ठीक है, दो ओम। तो हमारे पास ये पैरेलल की बात आ गई, पहले किस किस का देखा हमने पैरेलल, ये देखा तीन ओम और छः ओम का, ठीक है। अब इसके बाद जब ये पैरेलल हो गया तो इसके साथ ये श्रेणी क्रम में हो जाएगा, ठीक है, श्रेणी क्रम में जब इसके साथ हो जाएगा, इनके सीरीज में हो जाएगा, तो सीरीज में क्या होगा, इसका आएगा पैरेलल हमारा दो ओम और एक ही आठ सीरीज में हो गए। अब तो अब निकालेंगे आर डबल डैश, तो आर डबल डैश कितना हो जाएगा, दो तो ये वाला है इसके साथ और प्लस का आठ, तो ये हमारे पास हो जाएगा टोटल दस ओम। तो हमने देखा दस ओम ये ऊपर वाला हमारे पास बन गया टोटल, और नीचे तीस ओम है। तो अब ये दोनों कैसे एक दूसरे के पैरेलल हैं, तो पैरेलल है। अब फाइनली हमने क्या निकालेंगे, आर निकालेंगे। तो एक पैरेलल का अनुपात जो, सॉरी सूत्र जो होता है एक बटा आर बराबर होता है एक बटा आर वन प्लस एक बटा are to. Are one कितना दे रखा है दस, तो एक बटा ये हो जाएगा दस और प्लस एक बटा तीस, ठीक है, फाइनली है। तो अब हम क्या ले लेंगे एलसीएम, यहाँ पर थर्टी ले लेंगे एलसीएम, तो इधर दस से काटेंगे इसको तीन बार जाएगा, प्लस तीस को काटेंगे तो वन बार जाएगा, तो ऊपर हमारे पास क्या है तीन और एक चार और बटे तीस। तो यहाँ पर हम आर को निकालेंगे तो आर बराबर आ जाएगा तीस ऊपर और बटे चार नीचे, चार से इसको हम काट देंगे तो चार से कितने बार जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस और चार पंजे बीस, तो यानी कि सात दशमलव पाँच ओम इसका आंसर आएगा। कितना आएगा, सात दशमलव पाँच ओम, यानी कि सी वाला जो इसका ऑप्शन है ये एकदम करेक्ट होगा ये, ठीक है। यहाँ पर दस ओम नहीं है, ये गलत है, ठीक है। तो यानी कि सात दशमलव पाँच ओम इसका करेक्ट आंसर है, समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखते हैं अपना अगला प्रश्न क्या करा है कि in L C R series circuit the value of L C and R, R one henry सात दशमलव जीरो चार माइक्रोफैरड एंड वन ओम, ठीक है। Its quality factor is L C R श्रेणी परिपथ में एल सी व आर के जो मान है वो क्रम से दे रखे हैं। वन हेनरी, एल का मान कितना है वन हेनरी, सी का जो मान है वो दे रखा है सात दशमलव जीरो चार, ठीक है, माइक्रोफैरड में है, और आर का जो मान दे रखा वो वन ओम दे रखा। तो इसका जो विशेषता गुणांक है वो हमें बताना है कितना होगा, तीन सौ सतहत्तर, सतहत्तर, एक दो सौ सतहत्तर या फिर एक सौ सतहत्तर। तो कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट है जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में लिखकर, ठीक है, बिल्कुल सही। अब देखो इसमें इसको मैं सॉल्व करके बता देता हूँ और फिर आप बताना कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। तो यहाँ पर देखो हमारे पास जो विशेषता गुणांक के लिए फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, फॉर्मूला होता है विशेषता गुणांक के लिए वो होता है क्यू बराबर एक बटे आर, ठीक है, और वर्गमूल में होता है एल अपॉन सी, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है, किसका, विशेषता गुणांक का, जब इनकी विशेषता गुणांक हमें निकालना हो तो यहाँ पर वैल्यू रख देंगे सबकी। तो यहाँ पर रखेंगे देखो आर का मान रखेंगे एक बटा एक, क्योंकि आर का मान तो एक दे रखा है यहाँ पर, वर्गमूल, वर्गमूल में एल का मान कितना दिया है देखो ए वन हेनरी है, ठीक है, तो वन हेनरी है तो इसका मतलब वन ही रख देंगे यहाँ पर। तो अब सी का मान देखो कितना देखा सात दशमलव जीरो चार, कितना है सात दशमलव जीरो चार, ये किसमें है आपका माइक्रोफैरेड में, तो इसको किसमें चेंज कर लेंगे, फैरेड में चेंज कर लेंगे। तो इंटू में किससे मल्टीप्लाई कर देंगे इसकी माइनस के छः से, यानी कि दस की घात माइनस के छः, इसको सोल्व कर लेंगे हम, ठीक है। तो क्यों बराबर हमारे पास आ जाएगा वन वन तो वन ही रहेगा, और वर्गमूल में हमारे पास देखो ये वर्गमूल में वन अपॉन तो कितना आएगा seven point zero four into ten की पावर सिक्स है, तो इसको ऊपर ले जाएंगे टेन की पावर प्लस के सिक्स हो जाएगा, इसको यहाँ से हटा देंगे। तो अब देखो फाइनली जो हमारे पास निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, जब हम यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो दो जीरो और बढ़ जाएंगे तो ये हो जाएंगे आठ, ठीक है, छः की जगह क्या हो जाएगा आठ, तो दस की घात चार तो ऊपर से निकल के आएगी ये, ठीक है, वर्गमूल से जब बाहर निकालेंगे। अब आया नीचे सात सौ चार, तो सात सौ चार का जो वर्गमूल हम निकालेंगे तो ये आएगा छब्बीस दशमलव सात, ठीक है, इसको निकाल लेना लगभग यही आएगा। तो ऊपर आ गया दस हज़ार बटे छब्बीस दशमलव सात, तब छब्बीस दशमलव सात से दस हज़ार को भाग करेंगे, मतलब ऊपर देखो दस हज़ार कैसा आएगा चार जीरो है तो चार जीरो लगा दिया, इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, दस हज़ार आ गया तो नीचे आएगा छब्बीस दशमलव सात, इससे भाग कर दो इसको तो हमारे पास जो आ जाएगा भाग करके हो जाएगा तीन सौ सतहत्तर, कितना आ जाएगा तीन सौ सतहत्तर, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा करेक्ट होगा बिल्कुल, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं अपना अगला प्रश्न। अगले प्रश्न में क्या करा, ये करा the resistance of a volt meter is G ohm and range is V volt for increasing its range up to N volt, कितना एन वी वोल्ट, ए वी का मतलब volt. The value of added resistance in series is, यानी कहने का मतलब इसका एक वोल्ट मीटर का जो प्रतिरोध है वो जी ओम है तथा परास वी वोल्ट है, कितनी है परास वी वोल्ट है। तो ये कह रहा है, आगे कह रहा है कि इसकी परास जो है वो एन वी वोल्ट तक बढ़ाने के लिए, कहाँ तक, एन वी वोल्ट तक, वी वोल्ट परास है तो कहाँ तक बढ़ा रहे हैं हम, एन वी तक बढ़ा रहे हैं इसको, यानी कि एन नंबर तक।
इतने वोल्ट बढ़ाने के लिए इसके सात श्रेणी में जोड़े गए प्रतिरोध का मान क्या है, ये हमें बताना है। ए ऑप्शन हमारे पास है ये जी, ठीक है, ब्रैकेट में N minus one, B option में दे रखा है जी बटे एन, और सी ऑप्शन में जी एन, और डी ऑप्शन में जी बटे एन माइनस वन। तो कौन सा इसका ऑप्शन करेक्ट होगा जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में लिखकर। बिल्कुल सही, देखो इसका जो ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा वो होगा ए ऑप्शन करेक्ट, ठीक है। अभी किस प्रकार से होगा ये समझा देते हैं। देखो विभव मापी के लिए बात करते हैं, सबसे पहले किसके लिए बात करते हैं हम, विभव मापी के लिए, विभव मापी, ठीक है, विभव मापी की बात करते हैं। तो विभव मापी के लिए के लिए आर बराबर होता है जी, आर बराबर का साइन है जी और स्मॉल एन माइनस वन, ये होता है विभव, विभव मापी के लिए आर का मान होता है, ठीक। चूंकि आर बराबर जो है वो हमने पढ़ा है, जब गैल्वेनोमीटर की बात करते हैं तो वी बटे जेड जी, ठीक है, और माइनस कितना पढ़ा है हमने, कैपिटल जी, ये वैल्यू हमने पढ़ी है वहाँ पर रेजिस्टेंस, जो गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस होता है निकालते हैं, तो यहाँ पर जो जेड जी की वैल्यू निकल कर आती है वो कितनी आती है, वी जी बटे कैपिटल जी, ठीक है। तो इसकी जगह हम इसको मान को रख देंगे तो हमारे पास जो आर का मान आ जाएगा निकल के वो आ जाएगा वी बटे किसकी जगह रखेंगे हम, इसकी जगह रखेंगे जेड जी की जगह कितना रखेंगे, वी जी बटे कैपिटल जी, तो वी जी वी जी और कैपिटल जी है तो बटे में है तो इसको ऊपर ले जाएंगे यहाँ पर, ये हो जाएगा वी जी, ठीक है, माइनस का जी, तो ये वैल्यू हमारे पास आ गई आर की, ठीक है, ये निकल के आ गई हमारे पास आर की वैल्यू। अब देखो अब हम क्या करेंगे इसके बाद, जैसी हमने ये वैल्यू निकाली है, ठीक है, किसके लिए निकाली है ये, गैल्वेनोमीटर की बात करी है, तो गैल्वेनोमीटर के लिए अब हम देखो दोनों जगह जी है, जी को बाहर ले लेंगे तो हो जाएगा वी बटे वी जी और माइनस वन और बाहर ब्रैकेट में हो जाएगा जी कैपिटल। तो आर का मान निकालना है हमें, देखो आर बराबर <coughs> कितना आ गया वी बटे, तो वी जी जो है हमारे पास ये किसको शो करेगा, वी बटे एन को, ठीक है, किसको, क्योंकि एन नंबर तक हमें वोल्ट निकालना वोल्टेज, तो ये तो वैल्यू होगी हमारे पास इतनी। अब देखो माइनस का वन और इंटू में बाहर क्या हमारे पास जी है, ठीक है, जी, वी से we cancel, यहाँ पर, यहाँ पर वी से we cancel, तो बटे के बटे में क्या एन है, एन ऊपर आ जाएगा तो एन माइनस वन और बाहर क्या चल रहा है हमारे पास जी चल रहा है, तो आर का मान हमारे पास ये प्राप्त हो जाएगा, यानी कि N minus one into G, ठीक है। यही तो हम शुरू में बोल रहे थे कि जो विभव मापी के लिए मान होता है वो हमारे पास ये होता है, तो ये निकल कर कैसा है, तो हमने ये फॉर्मूले से इसको निकाला है, ठीक है, इस प्रकार से हमने सॉल्व किया, इसको सॉल्व करके निकाला है। तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है हमारा, जल्दी से बताइए। बिल्कुल सही, जो पहला वाला ऑप्शन है हमारा ये करेक्ट होगा, ठीक है। अब देखो अपना अगला प्रश्न देख लेते हैं। कह रहा है ये अगले प्रश्न में कह रहा है कि the work done in increasing the voltage of a capacitor from 20 volt to 40 volt, कितना 20 volt to 40 volt is W, then the Work done in increasing its voltage from 40 volt to 50 volt will be, मतलब एक संधारित्र का विभवांतर 20 वोल्ट से 40 वोल्ट तक बढ़ाने में किया गया कार्य W है, तो इसका विभवांतर 40 वोल्ट से 50 वोल्ट तक करने में यानी कि बढ़ाने में कितना कार्य करना पड़ेगा। तो W बराबर तीन बटे चार <clears throat> यहाँ पर दे रखा है, देखो कितना कार्य करना पड़ेगा। पहला ऑप्शन दे रखा है तीन बटे चार डब्लू, दूसरा ऑप्शन दे रखा है यहाँ पर, ठीक है, ये दूसरा ऑप्शन है डब्लू बटे चार, और तीसरा ऑप्शन यहाँ पर दे रखा है टू डब्लू, और चौथा ऑप्शन यहाँ पर दे रखा है कि डब्लू बटे दो। तो जल्दी से बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें हमारा करेक्ट होगा, जल्दी से बताइए, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना, ठीक है। तो <clears throat> हम इसको सॉल्व अब मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ। तो देखो यहाँ पर आपने पढ़ा है कि चूंकि डब्लू वन बटे डब्लू टू कितना, डब्लू वन बटे डब्लू टू बराबर जो होता है वो होता है एक बटा दो सी वी वन स्क्वायर बटे एक बटा दो सी वी टू स्क्वायर। देखो ये कैसे आया है, हमारे पास जो डब्लू का फॉर्मूला होता है, किया गया कार्य होता है, जब विभवांतर को हम बढ़ाते हैं तो फॉर्मूला होता है one upon two C V square, ठीक है। कुल किया गया कार्य कितना होता है one upon two C V square, W बराबर। तो डब्लू वन बराबर ये हो जाएगा, डब्लू टू बराबर ये, तो इनका अनुपात निकालेंगे तो अनुपात हमारे इस प्रकार से आ जाएगा। अब देखो इनका मान रख लेते हैं सबका, तो किस प्रकार से रखेंगे, एक बटा दो से एक बटा दो कैंसिल, और यहाँ सी, ये जो है सी से सी कैंसिल। तो <clears throat> यहाँ पर देखो ये क्या है, वी वन स्क्वायर और यहाँ पर है वी टू स्क्वायर, ठीक है, V one square into V two square यहाँ पर दे रखा है। तो अब इसको किस प्रकार से हम चेंज करेंगे, तो ये क्या कह रहा है, देखो वी वन का मान कितना होगा यहाँ पर, वी वन का मान कितना है कि 20 में से 40, यानी कि 20 से 40 तक बढ़ा रहे हैं, तो 40 माइनस 20 का स्क्वायर बटे नीचे कितना वी टू, वी टू ये है पचास माइनस चालीस, पचास माइनस चालीस का स्क्वायर, तो कितना आएगा फाइनली यहाँ पर 20 निकल के आएगा, तो 20 का स्क्वायर बटे नीचे 10, 10 का स्क्वायर, तो 20 का कितना आएगा 400, ठीक है, और 10 का आएगा 100, तो ये जीरो से जीरो कट गया यहाँ पर, तो कितना निकल के आएगा 4, ठीक है, ये निकल के आएगा 4, ठीक, और है किसके बराबर है 4, ये है डब्लू वन बटे डब्लू टू के बराबर, क्लियर है ना। तो अब हमें <clears throat> निकालना क्या है यहाँ पर, हमें निकालना है डब्लू टू, तो डब्लू टू यहाँ पर देख लेते हैं इसको, तो डब्लू टू बराबर हो जाएगा यहाँ पर कितना है डब्लू वन, तो डब्लू टू इधर ले गए और इसको चार को डब्लू वन के बटे में, तो इसका मतलब डब्लू वन बटे चार, तो ये आ गया हमारे पास, ठीक है, डब्लू वन, ये डब्लू वन है बटे चार हमारे पास आ गया। तो क्या गया कार्य हमारे पास ये होगा, ठीक है। अब <clears throat> यहाँ पर क्या कह रहा है आगे कि तक बढ़ाने में क्या गया कार्य, तो बढ़ाने में क्या गया कार्य, क्योंकि पहले जो क्या कह रहा है इतने तक डब्लू है और उससे आगे जो बढ़ाने में क्या गया कार्य कितना होगा, ठीक है नहीं। तो यहाँ पर फाइनली निकालेंगे हम डब्लू थ्री, तो डब्लू थ्री बराबर हो जाएगा, देखो डब्लू वन डब्लू वन पहला वाला था, माइनस अब कितना आया डब्लू वन अपॉन फोर, तो इसको दोनों को घटा देंगे हम, तो इसको यहाँ पर देख लेते हैं। देखो डब्लू वन बराबर चार तो एलसीएम ले लिया हमने, और ये हो जाएगा four W one minus W one. तो जब चार डब्लू वन में से डब्लू वन घट जाएगा तो कितना बचेगा हमारे पास, तो ये फाइनली बचेगा, <clears throat> यहाँ पर देख लो कि चार डब्लू वन में से डब्लू वन घटा दो तो तीन बचेगा ऊपर, तीन डब्लू वन, और बटे में क्या है हमारे पास चार है, ठीक है। तो इसका मतलब हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो ये आ जाएगी थ्री डब्लू वन बटे चार। तो देखो कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट है यहाँ पर, थ्री डब्लू वन बटे चार, तो पहला ही वाला ऑप्शन जो हमारा ये करेक्ट होगा, ठीक है। पहला ऑप्शन ये three W one three W बटे चार हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और नेक्स्ट क्वेश्चन जो अगली वीडियो में आएंगे। तो आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दें, लाइक के साथ में शेयर जरूर कर दें, ठीक है। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, जिससे कि हमारी जितनी भी वीडियो बनेगी उनका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए और आप पीजीटी, चाहे वो gic का एग्जाम हो, चाहे पीजीटी आपका ashram paddhati का एग्जाम हो, चाहे पीजीटी यूपी का एग्जाम हो, तो कोई सा भी एग्जाम हो, इन सबके लिए आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो है सारी हमारी। इस पर बहुत अच्छे से आप फिजिक्स की स्टडी कर सकते हैं दोस्तों। तो आगे अब मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।